Hi friends, welcome back to my channel Mamta's way. I am Mamta. कैसे हैं आप सब? I hope आप जहाँ कहीं भी होंगे स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे, खुशहाल होंगे। तो चलिए आज मैं karela की सब्ज़ी बनाऊंगी। और karela ऐसे तो मैक्सिमम लोगों को नहीं पसंद आता क्योंकि ये कड़वा रहता है और कड़वाहट ही इसकी रियल टेस्ट है। तो हमें तो karela खाना चाहिए क्योंकि ये हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा माना जाता है और बच्चे karela का तो नाम सुनते ही रोना स्टार्ट कर देते हैं। तो इसलिए अगर आप कहीं मेरे तरीके से बनाएं तो कहीं आपको पसंद आने लगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी और karela की सब्जी अगर पसंद आती है और वीडियो, तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं और अपनी रेसिपी को शुरू करते हैं। Let's start. और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और इस तरह से मैंने अपने Bitter gourd की सब्ज़ी बनाकर रेडी की है। और ये देखिए बन रही है तो कितनी सुंदर इसका लुक, और सब्ज़ी जितनी ये देखने में सुंदर है उतना ही टेस्टी ये खाने में है। तो आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए एक बार। तो मैंने ये दो karela ले लिया है और ये karela मेरा थोड़ा बड़ा बड़ा साइज वाला है, आप अपने अकॉर्डिंग छोटे karela भी ले सकते हैं। और दो आलू को मैंने छील लिया है अच्छे से और वॉश कर लिया है। और ये दो हरी मिर्च है, चार लहसुन की कलियां हैं और दो ये टमाटर है, ये देसी टमाटर है खट्टे वाले। और थोड़ा सा मैं धनिया पत्ता को chopped कर ली हूँ। तो फिर मैं इसको, और इधर मैं मसाले में रूटीन के ही मसाले जो हम डेली अपने किचन में यूज करते हैं तो वही मसाले मैं यूज करूँगी, कुछ भी एक्स्ट्रा हमें नहीं चाहिए। और इसको मैं इस तरीके से मैं कट कर लूँगी, लंबा शेप में हमें काटना है और ज़्यादा पतला पतला नहीं काटना है, हमें मोटा मोटा इसके पीसेज को कट कर लेना है, लंबा स्लाइस टाइप से। और अगर छोटे वाले karela मिले तो उसकी सब्ज़ी और टेस्टी होगी, बट अगर बीज हार्ड हो तो आप निकाल दीजिएगा। इस करेले में बीज नहीं था और जो दो चार था वो भी सॉफ्ट था, तो सॉफ्ट बीज आप रहने दीजिए और हार्ड वाले निकाल दीजिए। छोटे वाले करेले का और अच्छा होगा। तो इस तरीके से मैंने अपने करेले को कट कर लिया है। मेरे पास छोटे karela नहीं मिलता, ये वाला ही मिलता है, तो इसलिए मैंने इससे ही बनाया है। और पोटैटो को भी मैं लेंथ वाइज ही काटूंगी हर चीज़ को, दोनों को। तो इसको भी आप लेंथ वाइज करेले के जैसा ही कट कर लीजिए। ये इसका तो भुजिया भी अच्छा लगता है karela का, लेकिन आप एक बार इस तरीके से बना के देखेंगे आपको बहुत अच्छा लगेगा।
और दोनों चीज़ों को मैं लेंथ वाइज काट लूँगी और ज़्यादा पतला नहीं काटना है, मोटा मोट हमें मोटे मोटे पीसेज रख रखने हैं karela के और वो हाँ पोटैटो के। और ये हमारी सब्ज़ी जो है कट के रेडी हो गई है। और इधर मैं कढ़ाई मेरी जो है प्री हीट हो गई है। तो इसको आप सरसों तेल में बनाइएगा, क्योंकि सरसों तेल में ये सब्ज़ी भिंडी और karela की बहुत टेस्टी होती है। लेकिन तेल को अच्छे से हीट कर लीजिएगा, क्योंकि ये सरसों तेल का एक अलग सा ही स्मेल आता है, तो इसलिए आपको उसको अच्छे से हीट करना बहुत ज़रूरी है। और ये जो टमाटर है इसको मैं प्यूरी कर लूँगी। टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन को मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी और बहुत फाइन पेस्ट हमें नहीं बनाना है, थोड़ा सा हमें इसको दरदरा सा रखना है, बहुत फाइन मत करिएगा। और फिर मैं इसको अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी और कोई मसाला मैं नहीं इसमें ऐड कर रही हूँ, ड्राई मसाले ही है मैं ऐड करूँगी, ग्राइंड नहीं करूँगी कुछ भी, बस टमाटर। और इस तरीके से टमाटर, लहसुन और मिर्ची का हमने पेस्ट रेडी किया है। देखिए बहुत ज़्यादा मैंने ग्राइंड नहीं किया है, इसको फाइन पेस्ट नहीं बनाया है। और इधर जो है ये हमारी सरसों तेल अच्छे से गर्म हो गई है, तो इसमें मैंने जो आलू को कट करके रखा था उसको मैं सबसे पहले फ्राई करूँगी। थोड़ा सा वो लाल हो जाए, हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर का उस पर थोड़ा सा ये हो जाए, कलर चेंज हो जाए, तब तक मैं इसको फ्राई करूँगी बिना सॉल्ट का। और आलू जब हमारा पाँच मिनट तक फ्राई हो जाएगा उसके बाद मैं करेले को भी ऐड कर दूँगी। और दोनों को हमें medium, high to medium flame पे हमें इसको अच्छे से पहले फ्राई कर लेना है बिना सॉल्ट का, क्योंकि सॉल्ट डालने से वो सॉफ्ट होने लगेगा, फ्राई उतने अच्छे से नहीं हो पाएगा। तो इसको ढक ढक के हमें फ्राई कर लेना है। तो ये हमारी सब्जी जो है फ्राई हो गई है। अब इस स्टेज पे मैं सॉल्ट ऐड कर दूँगी और सॉल्ट ऐड करने के बाद इसको ढक ढक के हमें अच्छे से पका लेना है, पूरा कुक हो जाइए, क्योंकि टमाटर डालने के बाद, ये देसी टमाटर डालने के बाद आलू जो है वो कुक नहीं होता, तो इसलिए हमें पूरा अच्छे से फ्राई करते टाइम ही इसको कुक कर लेना है ढक ढक के, और वो फ्राई भी हो जाएगा और अच्छे से वो अंदर तक कुक भी हो जाएगा। तो देखिए आलू हमारा दोनों काम हो गया, फ्राई भी हो गया और कुक भी हो गया। अब इस स्टेज पे मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी, क्योंकि ये दोनों हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है। तो आप छोटे करेले से बनाइएगा और भी टेस्टी हमारी सब्जी होगी। और ऐसे तो सूखी सब्जी में बहुत तरीके से हम बनाते हैं। और सेम कढ़ाई में मैंने टू टेबल स्पून मैंने और मस्टर्ड ऑयल लिया है और उसके आगे वो भी गर्म हो गया था, फिर मैंने जीरा को ऐड कर दिया।
जीरा अच्छे से हमारा थोड़ा क्रैक हो जाए, उसके बाद मैंने जो मसाले को ग्राइंड करके रखा था, तो कभी इसका मसाला जो है आप फाइन कभी मत ग्राइंड करिए, थोड़ा सा इसमें चंक्स दिखने चाहिए टमाटर के। तो अब मैं मसालों को डाल के अच्छे से इसको भी फ्राई करूँगी। जब तक कि मसाला हमारा अच्छे से फ्राई ना हो जाए, ऑयल सेपरेट ना हो जाए, तब तक हमें इसको फ्राई करना है। और यहाँ मैं थोड़ा सा ये कश्मीरी Red Chilli Powder एक टीस्पून डालूँगी, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून और धनिया जीरे का पाउडर एक टीस्पून। और इन सभी को मैं अच्छे से मिक्स करके और लीड लगा के इसको मैं मसाले को अच्छे से फ्राई करूँगी। और मैं इसमें ध्यान दीजिएगा, मैंने ऑनियन कहीं नहीं डाला है। अगर आपको पसंद है तो आप ऐड कर लीजिए। और सॉल्ट के साथ मैं मसाले को अच्छे से फ्राई करूँगी, क्योंकि ऑनियन karela में और भुजिया में मैं डालती हूँ, मसाले वाली सब्जी में नहीं डालती, थोड़ा मीठा सा टेस्ट आ जाता है। तो इस तरीके से हमारा मसाला जो है अच्छे से मिक्स हो गया। और फिर मैं इसको ढक ढक के, और ये अभी फ्राई नहीं हुआ है, इसको समय लेके थोड़ा सा टाइम लेके मैं अच्छे से फ्राई करूँगी। और देखिए ये हमारा तेल जो है सेपरेट होने लगा, दिख रहा था। तो ये इस स्टेज पे मैं अपनी जो फ्राइड करके मैंने सब्जियों को रखा था, karela और आलू को, उसको मैं डाल के और उसको भी ऐड करके मैं अच्छे से इसको मिक्स कर लूँगी, एक साथ दोनों को एक रस कर लूँगी। और थोड़ा सा धनिया पत्ता मैं इस स्टेज पे ऐड कर दूँगी, क्योंकि मैं मसाले के साथ भी धनिया पत्ता को थोड़ा डालती हूँ, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा खुशबू आती है सब्जी से। और इस तरीके से हमारी सब्जी देखिए मिक्स हो गई है। और इसको हमें नीचे से पूरा अच्छे से, जितनी इस सब्जी में मॉइस्चर है, वो देखिए karela भी हमारा अच्छे से पक गया है, कुक हो गया है। तो इसको हमें ढक ढक के, और जो ही इसमें मॉइस्चर है, पानी जैसा है, उसको हमें अच्छे से सुखा लेना है और ढक ढक के। और इसको, और लास्ट स्टेज पे मुझे जो सॉल्ट कम था वो भी मैं ऐड कर ली। और इसको हमें नीचे से पूरा सूख जाना चाहिए, सब्जी हमारी जले ना बस। और इसको ये पक गई है सब्जी हमारी, तो इसमें हम लीड नहीं लगाएँगे, हाफ कवर करेंगे। और इसको हाफ कवर करके थोड़ा नीचे से हमें सौंधा सौंधे सौंधी सी खुशबू आनी चाहिए, थोड़ा सा हम इसको फ्राई कर लेंगे और पूरे मॉइस्चर को हम जला देंगे, जो भी सब्जी में मॉइस्चर है। और आप चाहें तो लास्ट में गैस ऑफ करके आमचूर पाउडर या चाट मसाला, अगर आप वो हाइब्रिड टमाटर अगर यूज किए हैं तो, तो आप यूज कर लीजिएगा। खट्टा चाहिए थोड़ा, ये मेरा देसी टमाटर है तो मुझे नहीं चाहिए था, इसलिए मैंने नहीं ऐड किया, क्योंकि ये टमाटर खट्टी होती है। और मैं देखिए अपनी सब्जी को इस तरीके से सर्व करूँगी। और ये हमारी सब्जी बहुत अच्छे लुक इसका आया है। और इसको आप रोटी चावल किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं।
और ये इस तरह बन के रेडी हुई है, बहुत टेस्टी लगती है। तो या तो नींबू भी आप इसमें डाल सकते हैं बनने के बाद, कोई भी चीज़ खट्टा करने के लिए ज़रूर ऐड करिए। अगर आज का वीडियो आपको पसंद है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो इसको मैंने फाइनल टच दे दिया धनिया पत्ते के साथ और इस तरीके से मेरी करेले की सब्ज़ी बन के रेडी हुई है। Stay happy and healthy. Thank you for watching my video. Thanks again.